उनको तीर्थ यात्रा करने की का समय है, जब वो अपनी बेटी को लेके इधर उधर हो रहे हैं तो ये मेरे लिए कोई आ, आसान काम नहीं है ना। सोच के भी ऐसे बहुत दुख होता है कि मतलब फिर भी वो बेचारे ऐसे आते हैं साथ में। मैं मना कर रही थी कि आप मत आओ, तबीयत ठीक नहीं है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। और मेरे पापा की तबीयत यहाँ पे अभी भी ठीक नहीं है, बर्फ़ का सेक कर रहा है हैप्पी यहाँ पे। तो ये रात का वीडियो है जब ये सेक कर रहा था। तो बाकी जगह बलम मलम वलम तो हम लगा देते हैं, बाकी सेक वेक हैप्पी कर लेता है, मतलब थोड़ा बहुत उससे भी करवाते हैं ताकि उसके अंदर है ना एक सेवा का भाव जागे। वैसे तो उनके प्रति, पापा के प्रति उसकी भावनाएँ बहुत अच्छी है, उसको सब समझ में आता है कि जो करता जाता है हमारे नाना ही, हमारे माता पिता सब कुछ है, ये सब है उसके दिमाग में। लेकिन फिर भी बच्चे को कुछ चीज़ें सिखानी बहुत ज़रूरी होती है। और ये आज उसके पिता ने कोई ज़िम्मेदारी नहीं ले रखी है ना मेरे बच्चे की, ये सब मुझे ही सिखाना है। तो मैं जो भी चीज़ें होती है उसके उससे करवाती हूँ, खुद भी करती हूँ, लेकिन उससे कुछ हाथ ज़रूर लगवाती हूँ ताकि उसको पता रहे कि ये मेरा घर है, ये मेरे माँ बाप हैं, यही हमारे सब कुछ है। और ये आज सुबह का जब हम दोनों बहनें ये इसको मैंने रोटी बनाने के लिए दे रही थी, क्योंकि मैं खुद ही बनाती हूँ खाना, लेकिन आज मेरे दो काम थे। आज मेरा एक तो व्रत था, बेटे के लिए बचबारस का व्रत करते, वो व्रत था मेरा, और इधर मेरा पेशी पे भी जाना था, तो मुझे जल्दी आना था वापस, और ताकि मैंने सोचा कि मैं एक पूजा करके निकल जाऊँ, तो मैं खाना तो आने के बाद आराम से खा लूँगी, तब भी चलेगा, क्योंकि आज बाजरे की रोटी खानी थी तो अलग से बनानी थी मेरी मुझे। और इसकी मैंने कहा कि पापा की और तेरी सेक ले, हैप्पी की मैं आने के बाद सेक लूँगी। आप सोचो कि पेशी पे जाना, बच्चे को देखना, घर को देखना, पापा को देखना, सारी चीज़ें हमें खुद करनी पड़ती है, ठीक है। माँ होती तो मम्मी करती थी सारा कुछ, नहीं तो आज हमें सब कुछ करना पड़ता है। लेकिन उसे तनिक मात्र शर्म नहीं है, पेशी पे ऐसा चौड़ा होके आता है ना जैसे वो बहुत महान काम करके आया है। तो ठीक है, जो भी है उसको बेशर्म है, उसको शर्म तो है नहीं, मतलब एक पिता नहीं बन सका तो अच्छा पति नहीं बन सका, ना ही कोई विशेष अच्छा बेटा भी नहीं है। सिर्फ माँ को आलतू फालतू की जो कमाई देता है ना, उसकी वजह से माँ भी खुश है, नहीं तो माँ भी वैसे ही लात मारती जैसे और लोगों ने तेरे को लात मार रखी है। फिर मैंने आके यहाँ पे गाय की पूजा करी। गाय और बछड़े की पूजा करते हैं, ये एक मान्यता है कि बेटे की माँ को करनी चाहिए। तो मैं पहले तो नहीं करती थी, लेकिन बाद में ती, तीन चार साल, चार साल हो गए लगभग मेरे को, और साल में एक व्रत आता है। और बाकी भी मैं करवा चौथ है, करवा चौथ नहीं सॉरी तीज है, सावणिया की तीज है, ये सब भी करती हूँ। तो मैं सब कुछ अपने बेटे के नाम से ही करती हूँ कि भाई इसका जो भी पुण्य हो, ठीक है, जो भी पुण्य मेरे को मिलना है वो मेरे बच्चे को मिले, उसके जीवन में सब कुछ अच्छा हो, है ना। तो ये सब सोच के मतलब बस भगवान को एक ही प्रार्थना करती हूँ कि उसका बाप है जैसा वो ना हो। बस एक उम्मीद के साथ मैं ये सब करती हूँ। आस्था में थोड़ा विश्वास रखते हैं कि भाई भगवान सब अच्छा ही करेगा, आज नहीं तो कल करेगा। तो ठीक है, जो मान्यताएँ पुराने पूर्वजों ने बना रखी है वो हम भी फॉलो करते हैं। और मैं यहाँ पे पूजा करके फिर मैं निकल गई। तो मैं जैसे ही घर पे आई तो पापा स्कूटी साफ़ कर रहे थे। मैंने कहा कि मैं चली जाऊँगी, मेरे को स्कूटी दे दो खाली, मैं चली जाऊँगी। लेकिन उन्होंने बोला कि नहीं, मैं साथ आऊँगा। आप सोचो उनका ये तो आपने सिर्फ हाथ पे देखा है जो उनकी लगी हुई है, और उनके जो कूल्हे पे और पैर पे लगी हुई है वो मैं नहीं दिखा सकती आपको, इस दिखा नहीं सकती, मतलब इन द सेंस कि अच्छा नहीं लगता है ना। ऐसे तो कोई नहीं, मेरे पिता है तो आप जितने भी देखने वाले हो आपके भी पापा भाई जैसे ही हुए, लेकिन फिर भी ये शर्म आती है थोड़ी सी, है ना, तो वो मैं दिखा नहीं सकती। बस वो वैसे ही निशान पूरे शरीर पे हो गए उनके, पूरा पैर पे हो गए, कूल्हे पे हो गया। फिर हम, मैं और पापा पेशी पे जाने के लिए मैंने कहा कि मत आओ, फिर भी वो आए। आप सोचो कि उन लोगों के प्रति मेरे पापा का आज भी भरोसा नहीं है, तब वो ऐसी दर्द में भी कह रहे मैं चलूँगा तेरे साथ। मैंने कहा भी कि स्कूटी मुझे दे दो, कि कोई बात नहीं तू बैठ जा, मैं चला लूँगा धीरे धीरे, है ना। तो ये वीडियो तो मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर रखा है इसलिए आपको ऐसे दिख रहा है, बाकी ऐसे ही आराम से चल रहे थे। और फिर हम पहुंच गए कोर्ट, और कोर्ट जाने के बाद यहाँ पे कुछ लोगों से मिले पापा, जो इनके जो भी है जानने वाले पापा के, वो उन सबसे मिले। और फिर हम गए, मैं गई साइन करने। मैंने, मुझे लगा था कि आज, और मैंने देख लिया था कि ये बाहर खड़ा है, है ना, उसका वकील अंदर आया। ये हमेशा ऐसे ही करता है, खुद जाता है सबसे पहले साइन करके आ जाता है, क्योंकि ये तो नल्ला है, इसके पास कोई काम तो है नहीं, बिना काम के दौड़ा दौड़ा आ जाता है। हमारे पास तो काम है भाई, घर संभाल के आते हैं, बच्चे को सब दे के आते हैं, उसका टिफ़िन दे के आई पहले, सब काम करने के बाद मैं आई। तो ये आके साइन करके बाहर खड़ा हो जाता है और इसके वकील जो है ना वो मुझसे बहस करते हैं। तो उनके वकील को भी मैंने बोला कि भाई आपको जो भी करना है वो करो, लेकिन ये नहीं कि आप ये सोचो कि सारा कुछ मेरे से करवाओ और आप आ, ये कुछ भी नहीं करे और ब्लेम सारा मेरे ऊपर डाल दो, ठीक है। मैंने आज पहले भी मैंने उनको यही बोला था, मैंने कहा वकील साहब ऐसे नहीं चलेगा कि सारा कुछ मेरे, आप मेरे पे है ना, आप पूरा भांडा फोड़ दो, किसी ने को सब कुछ किया है, ठीक है। तो उस वकील ने भी ऐसा नहीं है, वो भी सब समझता है, अनाज तो खाता ही है, सारा कुछ समझता ही है कि भाई आ, क्या है और क्या नहीं है, भले ही ना बोले, लेकिन ये चीज़ें तो पता ही होती है अब कौन सही है कौन गलत है। वकील भी इतने लोगों को आज हम लोग देखते हैं कि वकीलों को सब पता होता है कि कौन गलत है और कौन सही है, बट बट उनकी मजबूरी होती है, उनका एक व्यापार है कि उनको इसी ज़रिए पैसे मिलने हैं तो वो इसी तरीके। और ये कुछ कुछ चीज़ें मैंने ब्लर की है, नहीं भी है, हुई है, कुछ हुई है, ठीक है। बाकी मेरा मेन मकसद ये है कि आपको चीज़ें बताऊँ और बस यही सबसे मिल रहे थे पापा और मैं भी सबको नमस्ते कर रही थी, क्योंकि भाई मेरे पापा की पहचान इतनी ज़्यादा है कि गाँव में मैं सिर्फ उनका नाम लेके कहीं से उधार लेके आ जाऊँ ना तो मेरे कोई पूछने नहीं आएगा कि तू कब आएगी वापस। मतलब इतनी मेरे पापा की एक इमेज उन्होंने बिल्डअप किया है यहाँ पे, और आज उन्हीं के घर में ये सब हो रहा है ना तो दुख तक तकलीफ़ तो इतनी ज़्यादा होती है। मतलब आपको शायद वीडियो के माध्यम से हम थोड़ा बहुत बता पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास प्लेटफॉर्म है, अगर नहीं होना तो ऐसे तो आदमी घुट घुट के मर जाए कि मतलब इतना सब कुछ कमाने के बाद भी उनके हाथ में कुछ भी नहीं है। शुरू से उन्होंने क्या सोचा होगा कि बेटी की शादी करके मैं उसको भेज रहा हूँ तो ये सुखी रहेगी, अपने परिवार में स्वस्थ रहेगी, सौ तरह की चीज़ें सोची होगी, लेकिन आज ये चीज़ें देख रहे हैं।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और आज पेशी थी, मैंने आपको कल के वीडियो में बता दिया था कि कल मेरी कोर्ट हियरिंग है और जैसे ही मैं रोज़ जाती हूँ वैसे मैं गई और ये बाहर खड़ा था, इसका वकील आया और पेशी तो हो गई। कुछ चीज़ें मुझे लग रही थी कि आज क्लियर हो जाएगी, बट वो भी नहीं हो पाई, क्योंकि इसका ना एक दबाव बन रहा है कि भाई तू ही करेगी, मतलब करूँ सब कुछ मैं और ब्लेम सारा तेरे पे आए कि तू नहीं किया है ना। इसका ये दिमाग अभी चल रहा है जो मैं सक्सेस नहीं होने दूँगी, जहाँ तक मेरी कोशिश है। और मैंने वहाँ एक चीज़ देखी, मतलब मेरे फादर को कितनी लगी हुई है, मैंने आपको कल के वीडियो में दिखाया था, ठीक है। तब भी मैंने उनको देखा कि सुबह वो जैसे ही मेरे साथ रवाना हुए कि मैं भी चलूँगा, मैंने कहा कि मैं चली जाऊँगी अकेले, लेकिन उन्होंने मना कर दिया कि तू अकेले मत जा, मैं चलूँगा साथ में, ठीक है। अब वो मेरे साथ चले, प्लस कोर्ट में मैंने एक और चीज़ देखी कि जिस कोर्ट में मेरे फादर को सब सलाम करते हैं उस कोर्ट में मैं पेशी पे जाती हूँ। ये चीज़ मुझे बहुत हर्ट की, मतलब मैं हमेशा ही देखती हूँ, लेकिन आज क्या है कि उनकी एक तो तकलीफ़ थी और फिर भी वो मेरे साथ आए ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ वैसे भी हो रही थी। और जहाँ जिस कोर्ट में मेरे पापा को सब जानते, सब तीस साल तक उन्होंने नौकरी की है वहाँ पे, ठीक है, और जिस कोर्ट में मेरे फादर को सब सलाम करते हैं वहाँ पे मुझे वो पेशी पे लेके जाते, सोच के भी ऐसे होता है ना कि कितना बुरा उन्हें लगता होगा, मुझे मुझे ही नहीं उनको भी तो बुरा लगता ही होगा।
और अगली तारीख मुझे अभी तक मिली नहीं है। उन्होंने कहा है कि मैं फ़ोन कर दूंगा, मतलब पापा को, रीडर साहब ने बोला है कि पा मैं आपके पापा को फ़ोन कर दूंगा, आप जाओ घर पे। तो मेरा भी आज व्रत था, मतलब मेरी किस्मत भी कैसी है कि इधर मैं बेटे के लिए व्रत कर रही हूँ और इधर पति के साथ मेरी कोर्ट में लड़ाई चल रही है, तो मुझे वहाँ भी जाना पड़ता है। मैंने किसी का बुरा नहीं किया है ना, मैंने उनका तो बिल्कुल भी बुरा नहीं किया। मैं रही इतनी हूँ कि मुझे बुरा बुरा और अच्छा का, लेकिन फिर भी हमने सोचा था कि सारी चीज़ें सॉर्ट आउट कर लेंगे और मैं वापस चली जाऊँगी, मैं वापस चली जाऊँगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उल्टा मार खा के मैं क्यों रहूँ वहाँ पे भाई, मेरे माँ बाप ने मार खाने के लिए थोड़ी भेजा है, ठीक है। शादी से पहले अगर हमें पता होता कि ये लोग इस तरीके के हैं, इस तरह से मेरे साथ होने वाला है, तो मेरे फादर थोड़ी ना वहाँ पे देते। आज वो जीवन में इतना कुछ झेल रहे हैं, जिस उम्र में उनको तीर्थ यात्रा करने की का समय है, जब वो अपनी बेटी को लेके इधर उधर हो रहे हैं, तो ये मेरे लिए कोई आ, आसान काम नहीं है ना। सोच के भी ऐसे बहुत दुख होता है कि मतलब फिर भी वो बेचारे ऐसे आते हैं साथ में। मैं मना कर रही थी कि आप मत आओ, तबीयत ठीक नहीं है, मैं चली जाऊंगी, कोई बात नहीं। फिर भी उनको भरोसा नहीं है कि मेरी बेटी को मैं अकेला नहीं भेजूंगा, वो उसके साथ कुछ भी कर सकते। मतलब आप सोचो, हालांकि ऐसा नहीं होता है, मुझे भी पता है, कोई चीज़ें, कोई हलवा थोड़ी है कि मैं जाऊंगी और वो सीधा ही मेरे को आ, मार देंगे या ख़त्म कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। बट उनका एक विश्वास ही नहीं है उनके ऊपर कि मैं इसको नहीं अकेले जाने दूंगा। आज मुझे बहुत दुख हुआ मेरे पापा को देख के, मतलब वो चीज़ें ऐसे कि इतने दुख में भी साथ में आए, क्योंकि उनको भरोसा ही नहीं है उन पे। मैं कल बनाऊंगी वीडियो, कल वाप, वापस आपको अपडेट दूंगी, क्योंकि आज तो मैं सच बताऊं मैं बोलने जैसी स्थिति में भी नहीं थी। मैं आई तब से मुझे बहुत घुट रहा है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आप लोगों को मैंने कल ही बोला था कि मैं वीडियो डालूंगी, तो सब लोग सोच रहे होंगे कि नहीं डाला, इसलिए मैंने कहा कि मैं एक वीडियो डाल देती हूँ।